कृशी कानूनों को वापस लेने की मांग पर अड़े किसान अब पंजाब में अपनी दादगीरी पर उतर आए हैं अब किसानों ने पत्याला में श्रीदेवी की बेटी जानवी कपूर की फिल्म की शूटिंग के दोरान जम कर हंगामा किया जिसकी वज़ा से शूटिंग को बीच में ही रोकना पड़ गया आखिर क्यों किसानों ने फिल्म की शूटिंग में बाधा डाली इस रेपोर्ट में देखिए कृशी कानून के विरोध में धरने पर बैटे किसान अब लोगों पर अपनी दोस जमाने लगे हैं हर काम में बाधा डालने की कोशिश कर रहे हैं जहां एक और दिल्ली में किसान टेक्रर रैली निकालने पर अड़े हैं तो वहीं दूसरी और पंजाब की किसान हर काम में अपनी दादागीरी दिखा रहे हैं अपनी जित पढ़ने किसानों ने अब आम लोगों के साथ बॉलिवूड एक्टर्स को भी नुक्सान पहुंचाना शुरू कर दिया है वहीं पंजाब के पटियाला में इस बार किसानों ने श्री देवी की बेटी जानवी कपूर की फिल्म में बाधा डालने की कोशिश की दिखा रहे किसानों ने साब कह दिया की क्रिशी कानून रध होने पर इस शुरू होगी बता दिकी फिल्म की शुरू की भनक जैसे ही इन किसानों को लगी थी तो वह वहां सैट पर ही पहुँच गए और शुरू को बंद कराने की मांग करते हुई हंगामा करने लगे इस द पूरी टीम को होटल वापिस लोटना पड़ा। उस देर बाद किसानों का जत्ता भी होटल पहुच गया और नारेबाजी करने लगा। मौके पर मौजूद पुलिस ने उन्हें समझाया तो वहां से वापस हुए। वहीं किसान जत्ते ने आरोप लगाया कि अभी तक फिल्म इंडरस्टीड के किसी भी व्यक्ती ने किसानों के हक में कोई बात नहीं कही है। इसलिए वो शूटिंग में हंगामा कर रहे हैं। पटियाला ही नहीं इसके पहले 13 जन्वरी को भी किसानों ने पतैगड साहिब के बस्ती पठाना में इस फिल्म की शूटिंग को रुकवा दिया था। तोड़े जाने की घटनाए सामने आई थी। अब दादागीरी दिखा रहे किसानों ने पंजाब के पटैला में चल रही बॉलिवड फिल्म की शूटिंग को भी रोक दिया है। और श्री देवी की बेटी जानवी की फिल्म की शूटिंग में जम कर हंगामा किया। हाला कि पुलिस ने किसानों पर काफी समझा बुजा कर उन्हें मनाने की कोशिश की लेकिन किसान अपनी जिद पर अड़े रहे। पहुचती रहे। आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया।